Hello guys, I hope all members doing fine, and uh, today our topic is about eye. And if you are new here our channel, please subscribe our channel and don't forget share. Okay, तो हम वीडियो की तरफ चलते हैं। अभी जो आप डायग्राम देख रहे हैं आँख का, आई का, इसके बारे में हम एक एक करके ज़्यादा जानेंगे। पहले हम ये देखते हैं कि आई कैसे फंक्शन करती है, यानी आ, कोई चीज़ें हमको कैसे दिखती है, किसके थ्रू हमको वो कोई भी चीज़ें दिखती है। जब मैं आपसे ये पूछूं कि आप जब फ़ोन देखते हैं, कोई पेंसिल देखते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ें देखते हैं जिसको आपको देख के हैरान होते हैं, तो मैं आपसे ये पूछ सकता हूँ कि वो चीज़ें आपको किस सोर्स से, आ, किस ज़रिए से आप वो देख रहे हैं, तो आपका 99% जो जवाब होगा वो ये होगा कि हम अपने आँखों के ज़रिए ही देख सकते हैं चीज़ें को। मगर क्या आपने कभी ये ऑब्जर्व किया है कि आपकी आँख जो होती है वो कैसे फंक्शन करती है? क्या आपने कभी महसूस किया है? अगर नहीं तो आज हम इस वीडियो में आई के बारे में बात करेंगे और वीडियो को आखिर तक देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करना, ताकि जो हमारे दोस्त है जिसकी जिसको ज़रूरत पड़ सकती है आई के स्ट्रक्चर के बारे में, तो वो भी इंफॉर्मेशन इस वीडियो को ज़रिए ले सकते हैं। और इंशाल्लाह मैं कोशिश ये करूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी और लेक्चर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी जैसे आप देख रहे हैं, कोई भी हम तब चीज़ देखते हैं जब आ, किसी सोर्स से कोई लाइट आए और किसी ऑब्जेक्ट पे पड़े और रिफ्रैक्शन होके हमारे आंखों में चले जाए वो लाइट, फिर हम वो चीज़ें देख सकते हैं। जैसे आप अभी डायग्राम में देख रहे हैं, इसको हम जो ब्राउन वाला है आ, कलर जो आप देख रहे हैं इसको हम आयरिस कहते हैं, और जो ब्लैक है इसको हम प्यूपल कहते हैं, और जो वाइट में है आप अब देख रहे हैं इसको हम स्क्लेरा कहते हैं। और यहाँ भी आपको वही चीज़ें दिख रही हैं, मगर ये इनर आई का जो स्ट्रक्चर है, तो इसके एक एक के बारे में हम अब चलते हैं और हम बात करते हैं कि एक एक का फंक्शन कौन सा है, क्या वो परफॉर्म करता है। पहले हम स्क्लेरा के बारे में बात करते हैं, जो आप ये वाइट वाला देख रहे हैं हिस्सा स्क्लेरा। स्क्लेरा आंखों को सपोर्ट करता है, प्रोटेक्ट आंखों को हमको करता है, यानी वो सपोर्ट देता है। इसका काम है आंखों को सपोर्ट करना। जो आप अभी यहाँ पे देख रहे हैं वाइट वाला जो स्ट्रक्चर होता है हमारे आंखों के फ्रंट में, उसको हम स्क्लेरा कहते हैं।
और हाँ, स्क्लेरा आगे जाके कॉर्निया में तब्दील होती है और कॉर्निया में एक लिक्विड होता है जिसके थ्रू लाइट प्यूपल में जाती है। प्यूपल, प्यूपल का क्या काम है? प्यूपल का काम है कि लाइट को कितना अंदर आना चाहिए और कितना नहीं आना चाहिए, प्यूपल पे डिपेंड करता है। ऐसे कहें कि प्यूपल का, प्यूपल पे ही डिपेंड करता है कि लाइट हमारे आंखों में कितनी आनी चाहिए। अगर सपोर्ट करें, अगर आप किसी, अ, अ, वहाँ पे जगह, वहाँ प्लेस पे है जहाँ पे लाइट बहुत है, तो, अ, प्यूपल जो होगा वो छोटा हो जाएगा। क्यों छोटा हो जाएगा? क्यों कि क्योंकि वहाँ पे लाइट बहुत है और ज-, अगर हमारी, अ, बहुत ज़्यादा रा-, लाइट हमारे रेटिना में गई तो, अ, इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इस वजह से प्यूपल, अ, छोटा हो सकता है ताकि, अ, हमारी जो आंखों की स्ट्रक्चर है उस पर कोई नुकसान ना पड़े। तो लाइट जो आए वो, अ, थोड़ी सी आए, इतनी आए यहाँ ये कह सकते हैं, तो इस प्यूपल की वजह से होत-, होता है। और जब आप किस डार्कनेस प्लेस में जाते हो या किसी वहाँ पे जगह पे जाते हैं जहाँ पे लाइट नहीं आती और लाइट नहीं होती, तो ये प्यूपल अपने आप ही बड़ा हो सकता है। क्यों? क्योंकि, आ, बड़ा क्यों होता है? क्योंकि ज़्यादातर, ज़्यादातर लाइट आ सके ताकि हमको चीज़ें क्लियर दिख सकते। तो प्यूपल का काम है ल-, आ, जहाँ पे लाइट ज़्यादा होगी वहाँ पे छोटा होगा, और जहाँ, जहाँ पे, आ, लाइट कम होगी, डार्कनेस होगी, वहाँ पे ये, आ, बड़ा हो जाएगा। क्योंकि हमको लाइट उस, उस चीज़ उस कमरे में या उस जगह पे, आ, लाइट की हमको ज़रूरत होती है ताकि हम चीज़ें आसान देख सकते हैं। और अब हम बात करते हैं आयरस की। आयरस यहाँ भी आप देख रहे हैं और यहाँ भी देख रहे हैं। ये जो आपको ब्राउन में, आ, रंग में नजर आ रहा है इसको आयरस कहते हैं। और आयरस की एक खूबसूरत बात यह भी है कि आयरस की वजह से हमारा आंखों का जो रंग होता है वो आयरस की वजह से होता है। आपने कभी ऑब्जर्व किया है कि किसी की आंखों का ब्लैक होता है, किसी का ब्लू होता है, किसका ब्राउन होता है, डिफरेंट कलर्स हमको मिलते हैं आंखों का, तो वो किस वजह से होता है? वो आयरस की वजह से हो सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए चीज़ है क्योंकि हर एग्जाम में ये, अ, क्वेश्चन पूछा जाता है। और हम अब बात करते हैं लेंस की। लेंस क्या है? लेंस एक ऐसी चीज है जो लाइट को फोकस करती है, यानी जब कॉर्निया से लाइट आती है प्यूपल में जाती है, प्यूपल से जब लेंस में आती है, लेंस भी, तो लेंस क्या करता है? फोकस करता है, यानी, आ, लाइट को अपने आप में जब, जज़ब करता है, फोकस करता है, ताकि, आ, रेटिना पे ज़्यादातर, ज़्यादातर लाइट जा सके और, और वो चीज़ हमको दिख सके क्लियर जो हम देख रहे हैं। तो लेंस का काम है, आ, लाइट को फोकस करना।
और हाँ, लेंस को जो सपोर्ट करते हैं, जिसके थ्रू लेंस एक जगह पे होता है या मूवमेंट करता है, वो कौन सी वो चीज़ें होती है जिसको मूवमेंट करने में सपोर्ट करती है, वो है ciliary body. Ciliary body lens को प्रोटेक्ट करती है मूवमेंट के काम में। तो सिलरी बॉडी का भी बहुत एक अपना जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे बहुत काम आती है, आ, किसके लिए, लेंस के लिए। इसकी जो बनावट होती है वो हाई मसल से होती है ताकि लेंस को फोकस करें और लेंस पे मूवमेंट जो भी हो वो अच्छी तरह हो। ये कौन करता है, सिलरी बॉडी। अब हम आ रहे हैं रेटिना पे। जो भी यहाँ, यहाँ आप डायग्राम में स्ट्रक्चर अब देख रहे हैं व्हाइट वाला, चाहे आपको ये भी चीजें आ रही नजर, इसको हम सारे को ही हम रेटिना कहते हैं। और ये जो आपको रेड में दिख रहा है आ, ये इसको हम रेटिना कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, रेटिना। जब लाइट कॉर्निया से आती है प्यूपल में जाती है, प्यूपल पे जाते लेंस जब फोकस करता है इसको, तो जब रेटिना में आती है तो रेटिना में के नर्व्स होते हैं, ऐसे आ, आ, जैसे कि नर्व होते हैं यानी सेल्स होते जो आ, लाइट को आ, नर्व सिग्नल में तब्दील करते हैं ताकि हमारे ऑप्टिक में जा सके, यानी ऑप्टिक ये काम करती है। जब रेटिना पे कोई सिग्नल आता है तो ऑप्टिक के थ्रू हमारे ब्रेन में जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि ले, ये लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर और जो भी चीज़ें हम हमसे रह गई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़े ताकि उस आने वाली वीडियो जो भी।